Hello friends, welcome back to my channel spice up your English. Friends, अगर आप अपना इंग्लिश इंप्रूव करना चाहते हैं फ्रेंड्स, तो ये सबसे अच्छा तरीका है अपने इंग्लिश को इम्प्रूव करने का। आज हम आपके साथ एक और नई स्टोरी के साथ आए हैं। आज का हमारा पहला सेंटेंस है, मेरे निमंत्रण को स्वीकार करने के लिए धन्यवाद। तो आइए देखते हैं इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे। Thank you for accepting my invitation. Thank you for accepting my invitation. मेरे निमंत्रण को स्वीकार करने के लिए धन्यवाद। फिर ये बोलता है, यह तो मेरा सौभाग्य है। Pleasure is all mine. Pleasure is all mine. यह तो मेरा सौभाग्य है। फिर आगे बोलता है, ये है मिस्टर दीक्षित, मेरा सारा बिजनेस यही संभालते हैं। This is mister Dikshit, he looks after my entire business. This is mister Dikshit, he looks after my entire business. यह है मिस्टर दीक्षित, मेरा सारा बिजनेस यही संभालते हैं। आगे है फ्रेंड्स, ये बोलता है, आप सोच रहे होंगे कि मैं आपसे मिलने के लिए इतना उत्सुक क्यों था। You must be wondering why I was so eager to meet you too. You must be wondering why I was so eager to meet you too. आप सोच रहे होंगे कि मैं आपसे मिलने के लिए इतना उत्सुक क्यों था। फिर ये बोलता है कि ठीक है, मेरे पास आपको दिखाने के लिए कुछ है। Well I have something to show you. Well I have something to show you. ठीक है, मेरे पास दिखाने के लिए कुछ है। आगे है फ्रेंड्स, ये बोलता है तो इतना तो शायद हम भी अपने बारे में नहीं जानते। I guess even we don't know so much about ourselves. I guess even we don't know so much about ourselves. इतना तो शायद हम भी अपने बारे में नहीं जानते। फिर आगे बोलते हैं फ्रेंड्स, क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपको हमारे जीवन में इतनी दिलचस्पी क्यों है? May I ask why you are so interested in our lives. May I ask why you are so interested in our lives. क्या मैं पूछ सकता हूँ कि आपको हमारे जीवन में इतनी दिलचस्पी क्यों है? फिर ये बोलता है कि यूं ही समझ लीजिए कि मैं आप दोनों का फ़ैन हूँ। You can say that I am a big fan of yours. You can say that I am a big fan of yours. यूं ही समझ लीजिए कि मैं आप दोनों का फ़ैन हूँ। फिर ये बोलता है कि यह पहली बार मैं सुन रहा हूँ। This is the first time I am hearing. This is the first time I am hearing. यह पहली बार मैं सुन रहा हूँ कि बिजनेसमैन का भी कोई फ़ैन होता है। That even businessman have a fans. That even businessman have a fans. कि बिजनेसमैन का भी कोई फ़ैन होता है। आगे है फ्रेंड्स, ये बोलता है कि खैर वास्तव में मैं हर व्यक्ति का प्रशंसक हूँ। Well actually I am a fan of every person. Well actually I am a fan of every person. खैर वास्तव में मैं हर व्यक्ति का प्रशंसक हूँ जिन्होंने अपने दम पर जीवन में कुछ हासिल किया है। Who achieved something in life on their own. Who achieved something in life on their own. जिन्होंने अपने दम पर कुछ हासिल किया है। जिस तरह से आपने अपने व्यवसाय को नई ऊंचाइयों पर ले गए हैं, the way you have taken your business to new heights. The way you have taken your business to new heights. जिस तरह से आपने अपने व्यवसाय को नई ऊंचाइयों पर ले गए हैं, अपने पिता और अपने बड़े भाई को खोने के बाद, after losing your father and elder brother, after losing your father and elder brother, अपने पिता और बड़े भाई को खोने के बाद, उल्लेखनीय है। It's remarkable. It's remarkable. उल्लेखनीय है। आगे फ्रेंड्स ये बोलता है, आपके पास वास्तव में बहुत अच्छी व्यावसायिक समझ है। You have really great business sense. You have really great business sense. आपके पास वास्तव में बहुत अच्छी व्यावसायिक सेंस है।
फिर ये बोलता है हम यहाँ कुछ बिजनेस की बातें करने वाले थे। We were suppose to talk business, we were suppose to talk business, हम यहाँ कुछ बिजनेस की बातें करने वाले थे। ये इससे पूछता है क्या ठीक है अगर मैं आपके पति से एक मिनट के लिए अकेले में बात करूँ? Is it okay if I borrow your husband for a minute, is it okay if I borrow your husband for a minute, क्या ठीक है अगर मैं आपके पति से एक मिनट के लिए अकेले में बात करूं? तो ये बोलती है ठीक है। फिर ये बोलता है कृपया चलो ड्रिंक लेते हैं, please let's have a drink, please let's have a drink. फिर यहाँ पे फ्रेंड्स ये इससे बोलता है कि मुझे आशा है कि आपकी सुखद यात्रा थी। I hope you had a pleasant journey, I hope you had a pleasant journey, मुझे आशा है कि आपकी सुखद यात्रा थी। I hope you had a pleasant journey. फिर ये बोलती है एवरीथिंग वॉज फाइन, सब कुछ ठीक था, एवरीथिंग वॉज फाइन। फिर ये बोलते हैं कृपया आइए मैं आपको अपना कमरा दिखाता हूँ, please come I will show you your home, please come I will show you your room, कृपया आइए मैं आपको आपका कमरा दिखाता हूँ। आगे फ्रेंड्स ये बोलता है मिस्टर सिंघानिया वास्तव में खुश हैं, Mister Singhania is really glad, Mister Singhania is really glad that you accepted his invitation, that you accepted his invitation, कि आपने उनका निमंत्रण स्वीकार कर लिया, that you accepted his invitation. Next है फ्रेंड्स यह बोलता है वह आपको रिसीव नहीं कर सके, he couldn't receive you personally, he couldn't receive you personally, वह आपको रिसीव नहीं कर सके क्योंकि वह अपने मीटिंग्स में व्यस्त थे, because he was busy with his meetings, because he was busy with his meetings, क्योंकि वह अपने मीटिंग्स में व्यस्त थे। तो आगे है फ्रेंड्स ये बोलती है ठीक है मैं समझ सकती हूँ, it's okay I can understand, it's okay I can understand, ठीक है मैं समझ सकती हूँ। आगे फ्रेंड्स सौरभ ने काया को अपने जाल में फंसा लिया है, Saurabh has ensnared Kaya, Saurabh has ensnared Kaya, Saurabh ने काया को अपनी जाल में फंसा लिया है। आगे फ्रेंड्स हमें वह जानकारी मिल गई है जो हम चाहते थे, we have got the information we want, we have got the information we want, we have got the information we want, हमें वह जानकारी मिल गई है जो हम चाहते थे। फिर ये बोलता है फ्रेंड्स योजना काम कर रही है, the plan is working, the plan is working, योजना काम कर रही है। यहाँ पे ये इससे बोलती है कि वह यह सब कैसे जानता है, how does he know all this, how does he know all this, वह यह सब कैसे जानता है, how does he know all this. फिर बोलती है आदित्य आप क्या करोगे, Aditya what will you do now, Aditya what will you do now, Aditya अब क्या करोगे। तो ये कॉल करके बोलता है hello this is Aditya, hello मैं आदित्य हूँ। फिर ये बोलता है कि आदित्य आप वास्तव में सोचते हो कि आपको अपनी परिचय देने की आवश्यकता है, Mister Aditya you really think you need to introduce yourself, Mister Aditya you really think you need to introduce yourself, Aditya आप वास्तव में सोचते हैं कि आपको अपना परिचय देने की आवश्यकता है। फिर ये बोलता है आपको अपना वादा याद है, do you remember your promise, do you remember your promise, आपको अपना वादा याद है। फिर वो बोलता है बेशक, of course I do, of course I do, बेशक हाँ।
फिर वो बोलता है don't worry चिंता मत करो don't worry चिंता मत करो। मेरे पास ज़्यादा एमपी की संख्या है। I have biggest number of MPs I have biggest number of MPs मेरे पास ज़्यादा एमपी की संख्या है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स फिर बोलता है, कल सुबह तक बिल पास हो जाएगा। The bill will be approved by tomorrow morning the bill will be approved by tomorrow morning कल सुबह तक बिल पास हो जाएगा। फिर आगे फ्रेंड्स फिर वो बोलता है कि आप अपने तरफ और एमपी को शामिल कर लो। फिर ये बोलता है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। There is no need for that there is no need for that इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। फिर ये बोलता है, जानता हूँ मैं, लेकिन फिर भी कोई चांस नहीं लेना चाहता हूँ। I know but I still don't want to take any chances I know but I still don't want to take any chances जानता हूँ मैं, लेकिन फिर भी कोई चांस नहीं लेना चाहता हूँ। मैं और पैसे भेज रहा हूँ। I am sending over more money I am sending over more money मैं और पैसे भेज रहा हूँ। फिर ये बोलता है, अब देखते हैं क्या करेगा Saurabh Singhania। Let's see what Saurabh Singhania does now let's see what Saurabh Singhania does now अब देखते हैं क्या करेगा सौरभ सिंघानिया। फिर ये दोनों आपस में यहाँ पे बात कर रहे हैं। ये बोलता है, मैंने हमारे आदमियों से कंफर्म किया है। I have confirm from my sources I have confirm from my sources मैंने हमारे आदमियों से कंफर्म किया है। उस बिल की कभी मंजूरी नहीं मिलेगी। That bill will never get approved that bill will never get approved उस बिल की कभी मंजूरी नहीं मिलेगी। फिर आगे बोलता है, और रही बात आगे की प्लान की and as for our next plan and as for our next plan और रही बात आगे की प्लान की, काम शुरू हो चुका है। The work has already begun the work has already begun काम शुरू हो चुका है। पैसा ले जा रहा है तो वही ये बोलती है, तुम्हें क्या करना है यह तो तुम जानते हो, बस ध्यान से करना। You know what you have to do just be careful you know what you have to do just be careful तुम्हें क्या करना है यह तो तुम जानते हो, बस ध्यान से करना। You know what you have to do just be careful फिर ये बोलता है, चिंता मत करो जी, मैं यह काम पहले भी कर चुका हूँ। Don't worry ma'am I have done this before don't worry ma'am I have done this before चिंता मत करो जी, मैं यह काम पहले भी कर चुका हूँ। तो ये बोलती है, और हाँ सेफ रहने के लिए अपना फ़ोन ऑफ रखना। And yes to be on the safe side switch off our phone and yes to be on the safe side switch off our phone और हाँ सेफ रहने के लिए अपना फ़ोन ऑफ रखना। फिर बोलती है, ताकि कोई तुम्हें ट्रैक ना कर सके so that no one can track you so that no one can track you ताकि कोई तुम्हें ट्रैक ना कर सके। फिर ये बोलता है, जी मैडम यस मैडम ये बोलती है, निकलो लीव। सो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं डेली इस टाइप के वीडियो अपने चैनल पे लाता हूँ जिससे कि आप अपने इंग्लिश को इम्प्रूव कर सकें।